हर बार लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि गेमिंग के लिए Android बेस्ट है या बेस्ट है iOS। सबके अलग-अलग थॉट्स ज़रूर होते हैं। देखो iPhone में आपको हर एक चीज़ अच्छी मिल जाएगी, लेकिन आपको Android में भी बहुत कुछ ऐसा मिलता है जो कि iPhone में भी नहीं है। ट्रिगर है इसमें, मोशन कंट्रोल है, जेस्टर है इसमें, एंड काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स जो कि आपको Android दे सकता है। और ऐसा नहीं है कि ये पोको का फ़ोन है तो यही देगा, भाई Android में बहुत सारे वेरिएंट आपको मिल जाते हैं, कम बजट से लेके हाई बजट तक। तो आज मैं यही बताने वाला हूं कि गेमिंग के लिए iOS बेस्ट है या बेस्ट है Android। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बनी रहिएगा, क्योंकि ये है Noob to Pro Series का दिन बार बार, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि iOS या Android में कौन सा फोन बेस्ट है जिसमें आप गेमिंग कर सकते हो और लॉन्ग टर्म तक अच्छी गेमिंग कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और मैं हूं आपका प्यारे gamer noob to pro series के इन दिनों में मैं आपके साथ हूं और मैं बना के रहूंगा आपको एक नंबर का प्रो। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर डालना, कमेंट कर डालना आपको iOS पसंद है या फिर है Android। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले मैं बताता हूँ आईफोन्स के फायदे। सबसे फर्स्ट, स्मूथ परफॉर्मेंस। दोस्तों iPhone में आपको एप्पल की जो चिप मिलती है, जैसे कि मेरे पास है iPhone 15 Pro Max,
जिसके अंदर है एप्पल A17 Pro chip,
जो कि Free Fire, PUBG and high level के गेमिंग के लिए भी बहुत ही अच्छा है एंड काफ़ी ज़्यादा स्मूथ कर देता है ये गेमिंग को। नंबर दो, बेटर ग्राफिक्स। iPhone में बहुत ही अच्छी डिस्प्ले है जो कि गेम्स की ग्राफिक्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छी कर देता है। इसमें कलर, सैचुरेशन और जो टेक्सचर है और जो जितनी अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करता है फ़ोन, उतनी अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करने की कोशिश करता है। जैसे कि iPhone में यदि आप Free Fire का गेमिंग करो तो उसमें बहुत ही अच्छा सैचुरेशन दिखता है, ब्राइटनेस तो दिखता ही है। मतलब कि जब हम गेमिंग करते हैं तो हमको ग्राफिक्स में बहुत ही ज़्यादा इन्हेंसमेंट मिलती है आईफोन्स के अंदर। नंबर तीन, लो लेटेंसी। मतलब कि दोस्तों जब हम गेमिंग करते हैं, जब हम क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार से, जैसे कि हम टच करें, ड्रैग करें, टैप करें या स्वाइप करें, तो लो लेटेंसी को और भी ज़्यादा कम करता है, जिससे टच सैम्पलिंग रेट काफ़ी ज़्यादा इनहेंस हो जाता है। आईफोन्स की डिस्प्ले गेम की डिले को बहुत ही ज़्यादा कम कर देता है, जिससे आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलता है। नंबर चार, स्टेबल सॉफ्टवेयर। iPhone में iOS ऑपरेटिंग सिस्टम है जो स्टेबल है और सिक्योर भी है। आपको सिक्योरिटी भी मिलेगा एंड स्टेबिलिटी भी मिलती है। इसका जो iOS का सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है, इसीलिए बहुत सारे लोग आईफोन्स को लेने का इच्छा रखते हैं, भले से पैसा ज़्यादा लगे, हम भी देते हैं यार। अब बारी आती है Android के फायदे की। देखो यार, Android के तो फायदे ही फायदे हैं यार। सबसे पहला वैरायटी, भाई आपको Android में कई सारी वैरायटी मिल जाएगी। अब डिफरेंट बजट और आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कई सारे फ़ोन मिल जाएंगे। Android में ऐसा है कि कम बजट से लेकर हाई बजट तक आपको फ़ोन मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे कि Samsung Galaxy S twenty four ultra ले लो, वो डेढ़ लाख करीब का आता है एंड काफ़ी सारे ऐसा फ़ोन है जो कि बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस देते हैं बीस हज़ार के अंदर भी एंड डेढ़ लाख लाख रुपए के अंदर। मतलब भाई बजट प्रूफ, आपको जैसा बजट मिले आप वैसा फ़ोन खरीद सकते हो। नंबर दो, कस्टमाइजेशन। दोस्तों Android में आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज मिल जाते हैं, जैसे कि आपको ट्रिगर मिल जाती है। जैसे कि मैं Asus R O G phone five S की बात करूं या फिर Asus के बहुत सारे फ़ोन जिसमें आपको ऊपर के साइड में ट्रिगर मिल जाएंगे। इन्फिनिक्स के फ़ोन में आपको मैजिक बटन मिल जाएगी एंड मोशन कंट्रोल भी आपको मिल जाते हैं। मतलब कि Android में आपको काफ़ी सारे ऐसे बटन्स मिल जाते हैं, ऐसे कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि आईफोन्स में मिलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और होते भी नहीं है भाई। ऐसा नहीं कि एक दो फ़ोन की बात करूं मैं Android की, बहुत सारे गेमिंग फ़ोन है, रेड मैजिक के हैं, ऐसे बहुत सारे फ़ोन जो कि आपको अच्छा कस्टमाइजेशन दे सकता है, ट्रिगर दे सकता है एंड बहुत सारे ऑप्शन दे सकता है। गेम टर्म में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, मतलब गेम से रिलेटेड, गेम मोड से रिलेटेड। भाई Android में भी काफ़ी सारे फीचर मिलते हैं यार। नंबर तीन, बैटरी लाइफ। <laughs> भाई साहब Android में ना बैटरी लाइफ बहुत ही ज़्यादा है। ऐसा नहीं कि एक दो फ़ोन का ही बात कर रहा हूँ भाई, ऐसे बहुत सारे फ़ोन हैं जिसमें छः हज़ार एम एच की बैटरी, साढ़े छः हज़ार एम एच की बैटरी। जैसे कि Asus के फ़ोन में ले लो, तीन तीन हज़ार एम एच की बैटरी अलग अलग लगी हुई है दो, ठीक है। Asus की फ़ोन की बात कर रहा हूँ एंड बहुत सारे ऐसे फ़ोन जिसमें साढ़े पाँच हज़ार, मतलब बैटरी लाइफ काफ़ी हद तक अच्छी हो जाती है Android फ़ोन में, जो कि आपको लॉन्ग टर्म में काम आता है एंड लंबे समय तक आप उसमें गेमिंग भी कर सकते हो। एंड कुछ फ़ोन में ऐसा भी रहता है कि बाईपास चार्जिंग का भी ऑप्शन रहता है जो कि गेमिंग को और भी ज़्यादा अच्छा कर देता है। नंबर चार, प्राइस। Android फ़ोन में आपको प्राइस रेंज के हिसाब से फ़ोन मिल जाते हैं, मतलब कि कम पैसों में भी बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है एंड ज़्यादा पैसों में भी। जो बंदे जो हाई गेमिंग नहीं करते, फ्री फायर ओनली खेलते हैं, तो वो बारह पंद्रह हज़ार के फ़ोन में भी अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं, जो कि Android में ही आती है। यदि iPhone यदि तुम लेने जाओगे न्यू वाला, छोटा सा छोटा फ़ोन भी आपको तीस चालीस हज़ार रुपये का मिलता है। Android के जो प्राइस है वो काफ़ी कम रहते हैं एंड उसमें भी आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो फ्री फायर के अंदर। अब बारी आती है दोनों फ़ोन के टिप्स एंड ट्रिक की। सबसे पहले आईफोन्स के लिए मैं टिप्स एंड ट्रिक आपको बता देता हूँ। iOS 15 के अपर वाले जितने भी वर्जन है उसमें आप गेमिंग करोगे तो आपका जो गेमिंग है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस रहता है। नंबर दो, एडजस्ट ग्राफिक सेटिंग। आईफोन्स में आप हाई या फिर अल्ट्रा में आप ग्राफिक्स को सिलेक्ट करके गेमिंग कर सकते हैं। यदि आप फ्री फायर खेलते हो तो आपको पता होगा कि यदि हम अल्ट्रा में गेमिंग करके ओ सॉरी, यदि हम मैक्स सेटिंग में गेमिंग करें तो काफ़ी हद तक आपको ऑप्शन मिल जाते हैं फ्री फायर मैक्स के, जो कि ग्राफिक्स को और इन्हेंस भी करता है एंड बहुत ही स्मूथ भी कर देता है। iPhone में तो लैग का नाम का कोई चीज़ ही नहीं है यार। नंबर तीन, आपको refresh rate अच्छा खासा मिलता है। 90 हर्ट्ज से लेके 120 हर्ट्ज का refresh rate मिलता है। यदि आप प्रो वर्जन लेते हो 120 हर्ट्ज वाले तो आपको यदि आप फ्री फायर खेल रहे हो सिर्फ और सिर्फ फ्री फायर 60 एफपीएस आपको लगातार मिलते ही रहते हैं। यदि आप बीजीएमआई खेल रहे हो या पबजी खेल रहे हो या खेल रहे हो कॉल ऑफ ड्यूटी तो उसमें 120 हर्ट्ज का refresh rate अभी प्रोवाइड कर दिया है, जो कि आईफोन्स के अलावा दूसरे फ़ोन में नहीं है। नंबर चार, यदि आप iPhone में गेमिंग कर रहे हो तो बैकग्राउंड के जितने भी ऐप हैं वो रन नहीं करते हैं। कभी भी आप गेमिंग करोगे iPhone में तो देखोगे कि जो आपका गेम है वो ही बस चलेगा, बैकग्राउंड में जितने भी ऐप रहते हैं उनको वो रोक देता है, जिसके कारण जो गेमिंग है या फिर आप जो भी वर्क कर रहे हो आपको उसमें ही सबसे अच्छा परफॉर्मेंस एंड सबसे अच्छा एक्सपीरियंस दिलाने की वो कोशिश करता है। अब मैं बताता हूँ Android के लिए tips and trick. Number one, Android में आप Android 11 के ऊपर से जितने भी Android वर्जन है उसको यूज करो, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्टिमाइजेशन में चलते हैं एंड बहुत ही अच्छे वर्क भी करते हैं। नंबर दो, एडजस्ट ग्राफिक सेटिंग। Android में भी अच्छा खासा ग्राफिक सेटिंग में गेमिंग कर सकते हैं। Max setting, ultra setting, high setting, ऐसी ग्राफिक सेटिंग में भी आप गेमिंग कर सकते हैं। जो iPhone में है वो कुछ कुछ यहाँ पर Android में भी आपको मिल जाते हैं, जो कि आप अच्छे फ़ोन खरीदें तो। नंबर तीन, आपको Android में भी अच्छा खासा refresh rate मिल जाता है। वैसे तो 177 हर्ट्ज का कोई तो फ़ोन है, मुझे पता नहीं है, बट हाँ 144 हर्ट्ज के फ़ोन आपको इजीली मिल जाते हैं, जो कि 40-50 हज़ार के अंदर में आते हैं। 120 हर्ट्ज का refresh rate वाला फ़ोन भी आपको मिल जाता है, जो कि आपको गेमिंग के अंदर गेम्स में जैसे आप फ्री फायर खेलते हो तो उसमें 60 एफ पी एस आपको मिल जाएगा। लेकिन यदि आप बीजीएमआई खेलो, पबजी खेलो, कॉल ऑफ ड्यूटी जैसे हैवी गेम खेलो, उसमें भी आपको 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज तक की आपको स्मूथनेस मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। नंबर चार, बैकग्राउंड में जो ऐप रहते हैं वो भी आपको बंद करने के ऑप्शन देता है Android भी। जैसे जो iPhone है वो भी बैकग्राउंड का जो ऑप्शन है उसको बहुत सारे बंद कर देता है, ऐप को बंद कर देता है, वैसे ही Android भी कर देता है। तो यार Android भी अच्छा खासा टक्कर देता है आईफोन्स को। अब मैं बताता हूँ कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो कि आपको गेमिंग में करना ही चाहिए। नंबर वन, आप गुड क्वालिटी के हेडफोन्स यूज़ करो। यदि आप गेमिंग करते हो तो iPhone में आप एयरपॉड यूज़ कर सकते हो, हेडफोन यूज़ कर सकते हो, लेकिन अच्छी क्वालिटी के यूज़ करोगे। जो फुट साउंड है, जो फायर है, जो एनिमी की पोजीशन है, ठीक है, एनिमी की लोकेशन है, वो भी आपको पता चलेगा। यदि आप गेमिंग कर रहे हो तो अच्छी खासे हेडफोन यूज़ करो। मैं तो कहता हूँ जो वायर वाले हेडफोन है वो बहुत ही अच्छे रहते हैं।
आईफोन्स में आपको जो पहले के हैं उसमें भी आपको अच्छा खासा पोर्ट मिल जाता है। जो लाइटनिंग पोर्ट है उसमें भी आप हेडफोन लगा के गेमिंग कर सकते हो। एंड Android में भी आपको type C and normal cable में भी हेडफोन लगाने का सिस्टम दिया जाता है और बहुत सारे Android के फ़ोन में हेडफोन जैक भी रहते हैं। नंबर दो, यदि आप करते हो iPhone में गेमिंग या करते हो Android में गेमिंग, लेकिन यदि आप सेंसिटिविटी अच्छी नहीं रखोगे ना, खुद के फ़ोन के लिए कैसी सेंसिटिविटी होनी चाहिए उसकी वीडियो मैंने इस जर्नी में रखा हुआ है। आप सर्च करना Gamer Tikam best sensitivity setting आ जाएगा। तो दोस्तों सेंसिटिविटी बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है गेमिंग के लिए। नंबर तीन, जायरोस्कोप। यदि आप iPhone में गेमिंग करो या Android में गेमिंग करो, देखो Free Fire में तो जायरो नहीं है, बट जो दूसरे गेम है जैसे कि पबजी, बीजीएमआई और कॉल ऑफ ड्यूटी एंड बहुत सारे ऐसे फ़ोन जिसमें जायरोस्कोप रहते हैं, मतलब कि आप जिधर फ़ोन को करो स्क्रीन ऑटोमेटिक उधर रोटेट होती है, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे, हाँ तो जायरोस्कोप का भी आप यूज कर सकते हो। नंबर चार और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, iPhone में गेमिंग करो या करो गेमिंग Android में, <laughs> लेकिन तुम प्रैक्टिस ही नहीं करते, अच्छा गेम प्ले ही नहीं करते, तो भाई कितने ही अच्छा फ़ोन ले लो, आपका गेम प्ले हमेशा ही बेकार रहेगा। तो दोस्तों प्रैक्टिस करो। नंबर चार का जो सबसे मतलब जो पॉइंट है ना वो है प्रैक्टिस, रेगुलर प्रैक्टिस। आप गेमिंग करते हो तो प्रैक्टिस करो, ट्रेनिंग में जाके प्रैक्टिस करो, आधा आधा घंटा डेली, एक घंटा तो करना ही चाहिए। यदि आपको कम टाइम गेमिंग मिलता है तो आधा घंटा दस मिनट, ठीक है, मतलब कि ट्रेनिंग करो, प्रैक्टिस करो, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करो गेमिंग में आप उतना ज़्यादा ऊपर जाओगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मैंने बताया आपको iPhone के फायदे एंड बताया Android के फायदे, आपको बताया कि किन में गेमिंग अच्छी होती है किन में नहीं होती है। बट यदि हम बात करें कि गेमिंग बहुत ही अच्छी किसमें होती है, देखो कोई कंक्लूजन भी तो निकलना चाहिए मेरी बातों का। मैंने आपको बोला था कि दोनों में कंपैरिजन करके बताऊंगा कि iPhone best है या Android। तो दोस्तों देखो iPhone में लिमिटेड रहता है, मतलब ऐसा बहुत सारा कुछ हम कर भी नहीं पाते जो कि सिक्योरिटी के अपोजिट है, ठीक है, iPhone में। लेकिन Android में आप बहुत कुछ यूज कर सकते हो, ठीक है, जो कि आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज बटन मिल जाते हैं, ट्रिगर मिल जाते हैं, और तो और मोशन कंट्रोल मिल जाते हैं, और बहुत सारे कुछ ऐसा कुछ मिलेगा जो कि आपको iPhone में नहीं मिलता। तो यदि मैं गेमिंग की बात करूँ, देखो पचास साठ हजार रुपये का फोन ले रहा हूँ, चालीस पचास हजार के ऊपर का फोन, तो आपको iPhone से भी ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस आ जाएगा। एक्सपीरियंस काय में आएगा? गेमिंग में। आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग इजीली कर सकते हो। तो दोस्तों गेमिंग में यदि मैं विन करूंगा तो वो Android को ही करूंगा। Android is the best, but iPhone भी कम नहीं है।
ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रीमियम आपको क्वालिटी देता है। तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।